बच्चो आज हम करेंगे अनुच्छेद लेखना अनुच्छेद क्या होता है निबंद का छोटा रूप निबंद तो बड़ा होता है न जिसे आप परस्ताव भी बोलते है लेकिन अनुच्छेद क्या होता है निबंद से छोटा तो आज हम करेंगे अनुछेद चिडिया घर की सेर पता है ना आपको जू जिसको जू बोलते हैं आप उंग्लिश में चिडिया घर की सेर हमने शनीवार को चिडिया घर की सेर का कार्यक्रम बनाया था हमने शनिवार को चीडिया घर की सेयर का कार्यक्रम बनाया था कार्यक्रम प्रोग्राम हम सभी उत्साहित थे जो भी मतलब आप लोग अगर आप लिख रहे हैं जो भी लिख रहे हैं वो अपने बारे में बता रहा है हम सभी कौन मतलब परिवार के सभी सदस्य है हम सभी उत्साहित थे उत्साहित को सुकता थी देखने के लिए कि क्या चीडिया घर कैसा है वहां में वहां जो जानवर है वो कैसे है तो उत्साहित थे हम सभी सुभ है जल्दी उठ गए चिडियागर जाना था तो जल्दी उठ गए और नए नए कपड़े पहने हमने शनिवार को चिडियागर की सेयर का कार्यक्रम बनाया था हम सभी उत्साहिक थे सुभे जल्दी उठ गए और नए नए कपड़े पहने मा ने खाने पीने का समान बांदा मा ने खाने पीने का समान बांदा और हम सबी चल दिये छेडिया घर की और का चल दिये छेडिया घर की और टिकट घर से टिकट लेकर वहां टिकट घर बना ओता है न चिडिया घर में टिकट के बिना पर एंट्री नहीं होती तो इसलिए जो टिकट घर वहां बना हुआ था वहां से टिकट लेकर हमने चिडिया घर में परवेश किया परवेश दाखिल प्रवेश की या मतलब दाखी लुए दिल्ली का चीडिया घर बहुत बड़ा है कहां गए दिल्ली के चीडिया घर में वो क्या है बहुत बड़ा है या हमने शेर, हाथी, संबर, बारा सिंगा वो सारे जानवर होते हैं चीता, या न वो भी आप लिख सकते हैं या हमने क्या देखा शेर, हाथी, संबर, बारा सिंगा, आदी जानवर आदी किसले लगता है कि और भी जानवर देखे थे लेकिन ये कुछ थोड़े से हमने लिखती है आदी जानवर देखे चिमपांजी चिमपांजी अलग अलग तरह के कर्तब दिखा रहा था, कर्तब नजारे ठीक है चिमपांजी अलग अलग तरह के कर्तब दिखा रहा था, एक्टिंग कर रहा था वो कुछ हमें बहुत मज़ा आ रहा था चिंपयाजी के कर्तब देख देखकर हमें बहुत मज़ा आ रहा था आनन्द आ रहा था मज़ा आनन्द थोड़ी देर के बाद हम पक्षियों को देखने गए जानवरों को देखने के बाद कहा गए पक्षियों को देखने पक्षी भी होते हैं वाँ पे रंग भी रंगे सुन्दर सुन्दर हर तरह के पक्षी होते हैं यहां तरह तरह के पक्षी थे तरह तरह अलग अलग तरह के अलग अलग प्रकार के पक्षी थे इनकी मदूर आवाजे बहुत अच्छी लग रही थी मधूर पक्षियों के वाज अच्छे थे ना सुन्दर, मीठी, प्यारी सी तो इनकी मधूर आवाजे बहुत अच्छी लग रही थी चेडिया घर देखते देखते शाम हो गई हम बहुत थक चुके थे घूम घूम कर देख देख कर हम थक चुके थे फिर क्या हुआ हम घर लोटाए हम घर लोटाए चेडिया घर की सेर सचमुच यादगार बन गई यादगार जो कभी ने बूनने वाली चेडिया घर की सेर सचमुच यादगार बन गई आप भी गए हैं कभी चेडिया घर? गए हैं आप लोग? तो ये चिडिया घर की सैर अनुछेद आपने अपनी नोट बुक में लिखना है पेज नंबर 76 ये एक शब्द मैंने बीच में से काड़ दिये जी आपने नहीं लिखना सेवंटी सिक्स पेज हिंदी व्याक्रण ठीक है यह आपने अपनी नोट बुक में लिखना भी है और लान भी करना है मैं इसका पेडिया बेदूंगी